पुट्र पीड़ी परवार पुत्रकी हत्या की रिपोर्ट एज होने के बाद भी आरोपativos की गिराफ़तारी नहें से परिशान होकर पुलिस अधी चक कार्याले पहुचा यहाँ पुलिस अधी चक कार्याले पहुचा यहाँ पुलिस अधी चक कार्याले पहुचा एक सिकायती पते दिया और हत्यारों की ग्रफटारी की मांग की दरजनों की संख्या में पुलिस अधी चक कार्याले पर उसकी उर्से थाने पर तहरीर दी गई तहरीर पर भीमसेन और्फ करू, पुत्र, बगवन्त वा सिवनाथ, पुत्र, सियांबावू की खिलाब, पुलिस ने अभी तक किसी भी आरूपी की गिरफतारी नहीं की है। पीडित परवार ने पुलिस पर आरूपियों की साथ कहाट और रिस्वत लिए जाने का रूप भी लगाया है। पुलिस अरीचक कार्यारे पर मौझूद पीडित परवार ने क्या कुछ पताया है, यह जरा आप भी सुनिया। आज आप लोग यहां क्यों आयों? अमारे कपतान साफ से मिलें आये थे। हमारी बच्चे नहीं रही है। एफ आई यार तो दर्ज हो गई थी आपकी? हाँ तो हो गई तो बच्चे नहीं रही। ग्रफतारी नहीं होई? हाँ, खरारी फिर रहे हैं, धमकी भी दे रहे हैं हमारे बच्चे नहीं रहे हैं। कितने बच्चे हैं उनके? जाया। करने क्या मामला हो कि तुमां भीड़ी लेका है। मामला ही है सार हमारे आपर थाना प्रावली है ना बहां के इस पट्र साथ हैं वह बिल्गुल जांच नहीं कर रहे हैं। क्या घटना क्या हो थी? घटना तो ताल पे लिवा के लेगे थी ना बंदे किसको? मेरे बाई को क्या नम था? राजवीव जमासी कहा है? शिर्सा अब बता पूरी बाद दता हूं क्या मामला है। हमारे भाई को लेवागे उन गाउं से थे मजबूरी की द्वार पे ले जाके मतलब उनकी अत्या करती है। उनके मतलब पैसे चाहिए थी इसलिए उनोने अत्या करती है। किन किन लोगों अन्मारात हैं? विम संपरूव बगवन तजी आफ अब भाई देजकराई थी? आप क्या समस्या आ रही है? समस्या यहारी है, इस सप्टर साब है, उनकी किरभतारी करने करें हैं। उनके कमरे पर रहता है और पयाज भी ले रखा उनके किस से बादा ले लिया है। जो मतलब जो आलोपी है मुल्यम पयाज और उनके कमरे पर रहता है। किसके लिए रहता है।